Astronomers के हिसाब से हमारे युनिवर्स में एक ऐसा स्टार भी है, जिसे बनने के लिए millions of years नहीं, बलकि quarterillion of years का समय लगता है, और इसे detect करना लगभग नामुम्किन है, क्योंकि इस तरह के स्टार ना ये heat produce करते हैं, ना ही light, और इसी वज़े से साइन्टिस्ट इस स्टार को बलक ड्वार्फ के नाम से जाना जाता है, और ऐसे स्टार तब बनते हैं, जब किसी स्टार के पास सुपरनोवा होने के लिए enough mass नहीं होता, और वह अपने hydrogen और helium fuel को पूरी तरह से खत्म कर देता है, जिस से वह स्टार उयट ड्वार्फ में बदल जाता है, लेकिन फिर भी वयट ड्वार्फ काफी वक्त तक light और heat एमिट करता रहता है, लेकिन जब ये process खतम हो जाता है, तो ये वाइट ड्वार्फ एक black dwarf में बदल जाता है, लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि साइंटिस्ट एक भी ब्लैक ड्वार्फ को नहीं ढूंड पाए हैं क्योंकि ये हीट और लाइट को एमिट ही नहीं करते हैं और दूसरी बात हमारा यूनिवर्स सिर्फ 14 बिलियन येर्स पुराना है जो कि एक ब्लैक ड्वार्फ के बनने के लिए इनफ नहीं है सिर्फ हमारे पेज पर ही आपको ऐसी जानकारी मिलेगी जो कहीं नहीं मिलती तो फॉलो या सब्सक्राइब करना न भूले